हेलो एवरीवन, दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी के बीच PAPER-7 का निचोड़ शेयर करने जा रहा हूं। हर हाल में आप सभी स्टूडेंट्स इन सभी क्वेश्चन को बढ़िया से जरूर कर लीजिएगा। ये मेरा लास्ट वीडियो होगा PAPER-7 के लिए Guess Question का। आप सभी स्टूडेंट्स इन सभी क्वेश्चन को बार-बार रिवीजन कीजिएगा, हैंडराइटिंग पे काम कीजिएगा। जिस प्रकार से PAPER-5 और PAPER-6 के एग्जाम में सारा का सारा क्वेश्चन हमारे Guess Question से मैच किया, PAPER-7 में भी डिक्टो 100% क्वेश्चन मैच करेंगे, इसीलिए बढ़िया से इसको कवर कर लीजिएगा। PAPER-7 के अंदर पहला जो सवाल आएगा ये आएगा एक्सप्लेनेशन सेक्शन से। टोटल 4 एक्सप्लेनेशन का जवाब आपको देना होगा। एक एक्सप्लेनेशन का सवाल रहेगा पोएम सेक्शन से, एक रहेगा नॉवेल से, एक रहेगा शॉर्ट स्टोरी से और एक रहेगा एस्से से। चारों क्वेश्चन 8-8 मार्क्स करके होंगे, 32 मार्क्स ये कवर करेगा। एक्सप्लेनेशन के लिए मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ बतलाने नहीं जा रहा हूं, क्योंकि ढेरों वीडियोस मैं ऑलरेडी बना चुका हूं, तो एक ही कंटेंट को बार-बार रिपीट नहीं करना चाहता। आप सभी स्टूडेंट्स उन एक्सप्लेनेशन वाले वीडियो को देखिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दे रहा हूं, आप उन सभी वीडियो को देख लेना, एक्सप्लेनेशन आपका वहीं से कवर हो जाएगा। कोई इशू आए तो कमेंट्स करके बताइएगा। अब आ जाइए लॉन्ग क्वेश्चन की ओर हम लोग आते हैं। PAPER-7 के अंदर दूसरे नंबर क्वेश्चन से लॉन्ग क्वेश्चन स्टार्ट होता है और दूसरा जो सवाल आता है ये आता है पोएम और पोएट दोनों का मिक्सचर। यहाँ पे आपके पास दो प्रकार का ऑप्शन होगा, या तो आप पोएम सेक्शन से आंसर लिखो या फिर पोएट सेक्शन से आंसर लिखो। इसको काफ़ी डिटेल में हम लोग डिस्कस किए हैं। यहाँ पे मैं आपको कहूँगा अच्छा रहेगा पोएम सेक्शन से आंसर दो। पोएम सेक्शन को प्रिपेयर करोगे तो लॉन्ग क्वेश्चन में तो हेल्प होगा ही, साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन भी आपका सॉर्ट आउट हो जाएगी। लेकिन पोएट को करते हो तो केवल आपका दूसरा नंबर सवाल ही वहां से कवर होगा। तो पोएम को कर लीजिएगा। और पोएम में ये सारा पोएम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें से पहला है the lotus, फिर है separation, the tiger and the deer, Indian women and, and, uh, an introduction. इन सभी को अगर आप कर लेते हो तो दूसरा सवाल हर हाल में बन जाएगा, सवाल ही नहीं उठता कि यहाँ से सवाल नहीं पूछा जाएगा। लेकिन पोएम सेक्शन से एक्सप्लेनेशन का भी सवाल आएगा, तो इन सभी को तो बढ़िया से करना ही है, साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इन सबको भी थोड़ा थोड़ा देख लेना है, ताकि कम से कम आप आंसर में एक पेज डेढ़ पेज जरूर लिख लो। Silent steps, transformation, village song and our casuarina tree, इतना कर लेते हो तो ये आपका एक्सप्लेनेशन में हेल्प करेगा। एक चीज़ और क्लियर कर दूं, ये जो नीचे का पोएम देख रहे हो यहाँ से लॉन्ग क्वेश्चन नहीं बनेगा, लॉन्ग क्वेश्चन केवल और केवल यहाँ से बनेगा, तो ये चीज़ याद रखिएगा। वैसे अगर आपको पोएट करने की इच्छा हो तो आप कर लेना, केवल दो कर लेना, एक रविंद्रनाथ टैगोर एंड दूसरा Dutt. इसके अलावा बिल्कुल मत कीजिएगा, दो ही सफिशिएंट रहेगा। तीसरे नंबर क्वेश्चन की ओर आइए। तीसरा सवाल आपका आएगा the guide novel से। The guide novel से दो ही प्रकार का सवाल आता है, एक टाइटल थीम प्लॉट कंस्ट्रक्शन वाला और एक कैरेक्टर वाला। तो अगर कैरेक्टर अगर आप लोग करना चाहते हैं तो रोजी को, रोजी के कैरेक्टर को बढ़िया से कर लीजिएगा। पेपर सिक्स के लिए मैं आपको दो कैरेक्टर दिया था, आपने देखा दोनों का दोनों कैरेक्टर डिक्टो मैच किया। एक था आपका फिलिप हेरिटन और एक था आपका आ, मिस्टर हिगिंस। तो इन सभी को जिस प्रकार से आपने किया था पेपर सिक्स के लिए, मैं कहूँगा आप यहाँ पे भी बढ़िया से रोज़ी के कैरेक्टर को कर लीजिए, ये आपका पोर्शन कवर करा देगा। बाद बाकी अगर और क्वेश्चन करना चाहते हैं तो the guide novel से टाइटल कर लीजिएगा, थीम कर लीजिएगा और नैरेटिव टेक्निक वाला पोर्शन कर लीजिएगा। अगर आपसे कुछ भी ना हो तो आप कैरेक्टर को भी मत करना, केवल और केवल तीन से चार पेज का the guide novel का समरी बढ़िया से कर लेना। इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन क्या कर देना है वो थोड़ा आप नोट डाउन कर लीजिएगा कॉपी में, बस हो जाएगा। केवल समरी से आप लिख लेना, कोई भी सवाल आए स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन लिखना, लास्ट में कंक्लूजन देना और बीच में जो क्वेश्चन पूछ रहा है उसी को लिख करके अंडरलाइन करके हेडिंग बनाना और उसमें समरी लिख देना, बस हो जाएगा। तो अगर आपके पास ये सभी प्रिपेयर नहीं है तो केवल और केवल आप समरी को कर लीजिए, इनफ रहेगा। अब आ जाइए चौथे नंबर क्वेश्चन की ओर। चौथा नंबर सवाल आपका आएगा एसे सेक्शन से, और एसे सेक्शन के लिए तीन इनफ रहेगा, इसके अलावा बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर इस सेक्शन से एक्सप्लेनेशन की बात करोगे तो एक्सप्लेनेशन का सवाल काफ़ी ईजी आता है, एजुकेशन से रिलेटेड सवाल आता है, कहीं से भी सवाल आएगा आप उसको फॉर्मली आंसर दे दोगे, काफ़ी आसान होता है। तो इन तीन को कर लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा, चौथा सवाल सॉल्व हो जाएगा। पांचवा सवाल आता है शॉर्ट स्टोरी से, और इसके लिए आप इन सभी को कर लीजिएगा, हर हाल में सवाल बन जाएगा, जिसमें से स्पैरोस एंड होम कमिंग ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इन सभी को कर लीजिएगा। पहला सवाल के बारे में मैं आपको बता ही था, बताया ही था। बाद में के दूसरे नंबर सवाल से लेकर के और लास्ट नंबर तक का जो ये सवाल हो गया टोटल सत्रह सत्रह मार्क्स करके होंगे। तो आप सभी स्टूडेंट्स इन सभी क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लीजिए, इनफ रहेगा आपके पेपर के लिए। बाद बाकी अगर इन सभी का आंसर आपके पास हो अच्छी बात, नहीं हो तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, मैं आपको अवेलेबल करा दूंगा। साथ ही साथ रिसेंटली हम लोग एक इंस्टाग्राम पेज भी ओपन किए हैं, तो आप सभी स्टूडेंट्स इस यहाँ पे जाकर के हमको फॉलो जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much everyone.